हाई फ्रेंज मैं हूँ चैताली आप सबको मेरे गार्डेन में स्वागत हैं ये देखिए फ्रेंज़, आज मेरे गार्डेन में एमरिलीस की दो फ्लावर्स की लिए हैं कितनी प्यूटिफुल है देखिए इसे नाकेड लीली की नामों से भी जाना जाता है यह एक evergreen perennial summer plant है पिछले तीन सालों से यह मेरे पास है और मैं हर साल आपके साथ इसकी flowering share करती रहती हूँ Emerilis plant की flowers की color बहुत सरे रंगों में होते है लेकिन मेरे पास यह white और red mixture हुए colors की flowers है इसकी flowers लाल, सफेद, गुलाबी और नारंगी रंग के होते है इस साल मुझे लगता है इस flowers की size थोड़े बड़े हुए है यह देखिए कितने बीग है इसकी petals यह plant bulb से उगने बाली plant है और bulb जितने भी पुरानी होगी उसकी flowering उतने ही अच्छी होगी देखिए यह मेरे तीन सालों की plant है इसका मतलब है इसका bulb का age तीन साल होए और यह बहुत ही पुराने है इसलिए इसकी flowering इतनी अच्छी हो रही है एमरेली इसकी flowering शुरू होते है मार्च महिनी से और इसकी flowering चलती रहती है जून महिने तक और इसका flowers फानेल की तरह देखने में होते है यह देखिए इसकी single और double petal variety की flowers भी देखे जाते है यह देखिए यह है mother bulb जिसको मैंने 40 rupees से खरीद के लाई थी और इसी एक bulb से बहुत सरे बल्ब चारों तरफ निकले है और उसी में फिर से flowering शुरू ही है यह देखिए mother plant की stock के पीछे और भी एक stock है और कितने सारे new new plants यहाँ पर grow हुए है इसकी बल्ब अभी भी छोटे है तो एक साल की mature हो जाने के बाद इन में flowering होती है यह देखिए इस साल की दूस्टी stock यह देखिए और दो तिन दिनों में ही यह flowering करेगी बहुत जल्दी ही बर जाते है यह plant और इसकी जो stock है वो एक pipe की तरह होते है amaryllis plant को दिन की चार से पाज घंट की दूप मिलती रहे इस बात की ख्याल रखिएगा और जब इसमें flowering stock आने लगे तब इसे थोड़ा shady area में रख दीजीगा क्योंकि तेज धूप की बज़े से इसकी जो flowering होगी वो सूख जाते ह जल्दी से नहीं तो ये दो तीन दिन बहुत ही अच्छे तरह flowering plant में ही रहते हैं अब मैं amaryllis plant की watering के बारे में बोलूँगी amaryllis plant को ज्यादा watering करने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि इसकी जो bulb होती है ज्यादा watering करने से वो गल जाते हैं इसलिए जब देखेंगे pot की top soil सूख गये है तब ही आप इन में watering करेंगे flubbering आने से पहले मैं इस plant में एक मुट्टी करके हर week में bone dust देती हूँ क्योंकि bone dust में phosphorus की मात्रा ज्यादा होते है तो बल बली कोई भी plant में phosphorus flubbering होने के लिए बहुत ही helpful रहते है ये देखें मेरे rose भी आ गया है emerylis की flowering देखने के लिए ये देखिए रोजी हर्जा इस flower की कोई smell नहीं होती है ये देखने में ही बहुत beautiful होते है अगर आप emerylis की bulb एक बार garden में लगा लेते है तो ये सालों साल यानिकी 20 से लेकर 30 साल तक इसकी bulb चलती ही रहती है तो ये आपके garden में जरूर एट कीजि इसकी बीना कियर के ये हर सल आपको इतनी beautiful flowering देती ही रहेगी emerylis plant की stock में दो से लेकर 6 birds एक साथ रहते हैं और मेरे इस stock में देखिए 2 birds है तो ये जो stock होते है ये pipe की तरह होते है flowering खत्म होने के बाद इस flower से seed भी बनते है लेकिन seed से new plant ग्रो नहीं होते है इसकी bulb से ही new plant ग्रो होते है flowering खत्म होने के बाद इस plant में बहुत ज़्यादा इसकी leaves बनते है और november डिसंबर महिने में इसकी leaves सूख जाते है तब सिर्फ बल्प ही परे रहते है अगर आप चाते है तो flowering खत्म होने के बाद इसकी जो bulb होते है वो आपके घर में store कर अगर आप pot में इस plant को रहने देते है तो pot को लेकर garden के किसी corner में रख दीजिए अगले साल के लिए मेरे इस टूटे विए pot में ही पिछले साल से यह plant है और इस pot में मैंने एक बल्प को लगाई थी तो एक से देखिए कितने सारे plants यहाँ पर बन गए है मैंने जब इस pot में बल्प को लगाई थी तब मैंने 40% garden soil, 30% sand और 20% compost एक सार मिला गए तीन साल होए गए मैं इसकी report नहीं की तो बहुत ज़न्दी एक pot लाने के बाद मैं इसकी report करूँगी और वो भी आप सबसे ज़रूर शियर करूँगी फ्रेंस ये वीडियो मैं दो दिन बाद की है पहले जो मैंने stock को दिखाई थी उसे की stock में देखिए फ्लबरिंग हुई है और ये अभी तक खिले नहीं है मैं बर्ट को दिखाना चाहती थी इसलिए इसकी वीडियो आप सबको दिखार हुई इसमें देखिए और भी दो बर्ट है इस stock में four flowers blooming होगी और ये देखिए फ्रेंट्स जिसकी flowering मैंने आप सबको दिखाई थी उसमें flowers तो सुख गया है और ये seed बन गया है ये है seed pot ये देखिए लेकिन इस seed pot से plant तयार करना बहुत ही मुश्किल है इसलिए हम लोग bulb से ही new plant ग्रो करते हैं तो फ्रेंट्स अब देखिए मेरे दूस्टे pot में और भी सारे बल्ब लगे हुए है ये अभी मैचियों नहीं हुए है इसलिए इस साल इससे flowering नहीं होगी ये मैचियों होने के बाद ही इन में से flowering होगी मेरे पास बहुत सारे बल्ब से मैंने दो तीन और पॉर्ट तयार की है इसी प्लैन से तो फ्रेंट्स आज के लिए बसीत नहीं अगर आपको ये वीडियों पसंद आते हैं तो प्लीज मुझे लाइक और कॉमेंस कीजिएगा और जो लोग पहले बार मेरे चैनल को देख रह जागे वानेबल है वह आपके पर सबसे पहले पहुच जाएगी वीडियो के इन तक देखने के लिए वीक ठैक्ट